हेलो दोस्तों, कैसे हैं? यूनिक इंस्टीट्यूट में आपका स्वागत है। आज हम फनी वीडियो प्रेजेंटेशन का बारहवां वीडियो देखेंगे। दोस्तों, इसके पहले ऑलरेडी ग्यारह वीडियो हो चुके हैं। मैंने जैसा कि आपसे कमिटमेंट किया था कि आपको ट्वेंटी वीडियोस मिलेंगे, आपको बीस वीडियो मिलेंगे यहाँ पे। ये आपका बारहवां नंबर का वीडियो होने जा रहा है। दोस्तों, हम एक सप्ताह में एक बार एक मोटिवेशनल वीडियो बनाएंगे। मैं एक मोटिवेशनल वीडियो बताऊंगा। अच्छा, मोटिवेशन वीडियो बताने का मतलब ये नहीं है कि मैं बहुत बड़ा कहीं का मोटिवेशनल गुरु हूँ या मैं, देखिए, मोटिवेशन, मोटिवेशनल गुरु होना मतलब एक प्रकार का धंधा है, ठीक है। मैं आपसे वही बातें शेयर करने की कोशिश करता हूँ जो मैंने अपने जीवन में फेस की हैं, क्योंकि हम लोगों की समस्याएं, हर व्यक्ति की समस्याएं लगभग नब्बे प्रतिशत समस्याएं हर व्यक्ति की लगभग सेम होती हैं। कुछ समस्याएं आदमी की अलग हो सकती हैं, वो इसलिए कि हर आदमी अलग-अलग क्षेत्रों में काम करते हैं। तो हम मोटिवेशनल वीडियो सप्ताह में एक रखेंगे। उसके अलावा हमारे जो कंटिन्यू जो स्टडी है वो वीडियो हम रेगुलर रखेंगे। और जो भी आप वीडियो देखते हैं उनको मैं बता दूं, किसी एक चैनल को पकड़ लीजिए कोई भी और उसके वीडियो कंटिन्यू देखिए। हम क्या, बहुत सारे चैनल हमारे पास होते हैं तो हम बड़े कंफ्यूज होते हैं कि क्या देखें क्या ना देखें। तो जिसमें हमें मज़ा आता है वो हम ज़्यादा देखें, ठीक है। बाकी और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए दूसरा भी देख सकते हैं आप, तो ये ध्यान रखिए। चलो ठीक है, आज हम स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का <clears throat> हमारा आज का पहला वर्ड है नशा करने वाले को क्या बोलते हैं दोस्तों? इसको बोलते हैं ड्रग एडिक्ट्स। क्या बोलते हैं? Drug addicts. दूसरा है, यह कौन सी भाषा का शब्द है? तो क्या बोलेंगे? भाषा को क्या बोलेंगे? लैंग्वेज। पता है आपको पहले से, लिंग्विस्टिक एक वर्ड लिखा है, इसको बोलते हैं भाषा शास्त्री। और कम्युनिकेशन तो वो लिंग्विस्टिक कम्युनिकेशन मतलब किसी भाषा में पारंगत होना, ठीक है। A systematic means of communication by the use of sounds और कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशनल सिंबल, ठीक है। ये जो है एक सिस्टमेटिक मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, एक व्यवस्थित कम्युनिकेशन का माध्यम, by the use of sound और कन्वर्सेशनल सिंबल। और कन्वर्सेशनल जो बात करने में जो सिंबल का प्रयोग होता है उसी को हम क्या कहते हैं? भाषा। What language is this word from? What language is this word from? यह शब्द किस भाषा का है? तो दोस्तों, जो भी हम पढ़ रहे हैं knowledge बढ़ाने के लिए पढ़ रहे हैं बस। लानत है तुम पर, तो क्या बोलेंगे? कर्स भी होता है और इसे बोलते हैं सेम ऑन यू, हम ये भी बोल सकते हैं या बोल सकते हैं कर्स ऑन यू। अब देखो और क्या क्या वर्ड बोल सकते हैं लानत के, कर्स, कर्स वर्ड, कस ये भी बोल सकते हैं, और एक्सप्लेटिव भी बोल सकते हैं, oath and swearing, swear word, ये सब बोल सकते हैं लानत। And profane the absence the expressions usually of surprise और एंगर, मतलब होता है प्रोफेन और ऑब्सेन एक्सप्रेशंस, मतलब ऐसे एक्सप्रेशन देना जब अक्सर व्यक्ति जो है गुस्से में, सरप्राइज की अवस्था में, चकित होने की अवस्था में देता है, जब कोई काम बिगाड़ देता है।
समझ से बाहर को अंग्रेजी में क्या कहेंगे दोस्तों? इसे बोल देंगे सबटाइल। क्या बोलेंगे? सबटाइल अक्स, या बोलेंगे इल्यूसिव, मतलब भ्रामक, जिसे बोलते हैं ना, समझ से भ्रामक बोलते हैं। डिफ़िकल्ट टू डिटेक्ट और ग्रेस्प बाय द माइंड और एनालाइजर, मतलब आसानी से ना समझा जा सके। जैसे कि ये सबटाइल पिक्चर, ठीक है। अब सबटाइल पिक्चर मतलब वही है, सबटाइल पिक्चर मतलब होता है जैसे समझ ना सको आप, ठीक है। गाड़ी से उतर, तो अंग्रेजी में क्या बोलेंगे इसको? गेट ऑफ। गाड़ी से उतर तो क्या बोलेंगे? गेट ऑफ द कार. जैसे कोई गाड़ी ये अंदर बैठा है गाड़ी में, इसको बोल रहा है गेट ऑफ द कार. लड़ाकू को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे दोस्तों? रियोटस। रियोटस मतलब होता है दंगाई। नशे में धुत को क्या बोलेंगे? नशे में धुत, जैसे कि कोई व्यक्ति ज़्यादा नशा कर लेता है तो उसे सुध-बुध नहीं रहती और वो लड़खड़ा के गिर जाता है, कई बार वह गटर में भी गिर जाता है और अपने आप को नुकसान पहुंचा लेता है, कई बार उसकी जान भी चली जाती है। और नशे की हालत में व्यक्ति अपनी जान तो ठीक है, दूसरे की भी जान का दुश्मन बन जाता है। इंटॉक्सिकेटेड, क्या बोलेंगे? इंटॉक्सिकेटेड होता है ड्रग्स। इंटॉक्सिकेटेड मैन, ड्रग्स में लिप्त। गर्म दिमाग, गर्म दिमाग को क्या बोलेंगे दोस्तों? गर्म दिमाग का मतलब हीट माइंड नहीं बोलेंगे, गर्म दिमाग का मतलब होता है हॉट हेडेड। क्या बोलेंगे? हॉट हेडेड। कॉलरिक भी बोलते हैं, हॉट टेम्पर्ड, या बोलते हैं शॉर्ट टेम्पर्ड भी बोल सकते हो आप। उसके बाद इरेसिबल, और इसमें लिखे थे क्विक टेम्पर्ड या शॉर्ट टेम्पर्ड, गर्म दिमाग, उग्र दिमाग। देखो कितने सारे वर्ड सीखे आपने। क्विकली अराउज्ड टू एंगर, मतलब जो गुस्से के लिए बहुत जल्दी अराउज्ड टू एंगर, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है, ठीक है। ये हॉट हेड कमांडर, मतलब ये जो है कि बहुत गर्म दिमाग का कमांडर। सांवले को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? सांवले को बोलते हैं स्वार्दी, ठीक है। डार्क स्किन्ड या डस्की भी बोल सकते हैं, स्वार्दी, सांवला। या अपने यहाँ एक और चलता है वीट, क्या बोलते हैं? वीट कलर, अपन बोलते हैं सांवला कलर है लड़के का, वीट कलर, ठीक है। Naturally having skin of a dark colour, मतलब ऐसी वाली डार्क, ये बिल्कुल वाली डार्क नहीं दोस्तों, बिल्कुल वाली डार्क तो फिर नीग्रो हो जाएगा वो, नीग्रो वाला, ठीक है, ब्लैकिश ही हो जाएगा वो, ये सांवला है। छेदने को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं पियर्स। पियर्स होता है छेदना, जैसे कि नाक छेदना, कान छेदना, इसको पियर्स बोलते हैं। मेक अ होल इनटू, ठीक है, द पाइसरिंग द नोज, ये जो है पाइसरिंग नोज हो रहा है इसका। The needle pierce her flesh, ठीक है, the needle pierced her flesh. थोड़ा सा पढ़ने में मुश्किल है, पियर्स्ड। रसोई के सामान को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? किचन यूटेंसिल। यूटेंसिल बर्तन होता है या सामग्री होती है किचन की, तो बोलेंगे किचन यूटेंसिल।
A utensil used in preparing food, जो फूड प्रिपेयर करने में, तो ये जब भी चीज़ें लेने जाएं आप तो आप इनको क्या बोलेंगे, utensil. We have variety of kitchen utensil. दुकान, अगर आपकी दुकान है तो आप ये बोलेंगे we have variety of kitchen utensil. अगर आपको खरीदने जाना है तो आप बोलेंगे I want variety of kitchen utensil. तुमने बहुत तकलीफ उठाई, you suffered a lot. आप देखते हैं हर सफल व्यक्ति बहुत तकलीफ उठाता है, क्योंकि तकलीफ के बाद ही तो सफलता मिलती है। जो मेहनत करते हैं वही तो मेहनत इन द सेंस तकलीफ, तो क्या बोलेंगे, you suffered a lot. बड़ी बड़ी बातों को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, अ लॉट। क्या बोलेंगे, a lot, a good deal, a great deal, ठीक है, लॉट या मच वर वेरी मच। अब बड़ी बड़ी बातों को ये बोल सकते हैं you suffered a lot. ये तो खैर छोड़, okay okay let it be, ये तो पुराना वाला हो गया दोस्तों, you suffered a lot पुराने वाले का आ गया। बड़ी बड़ी बातों को बोलते हैं, जैसे कि कोई व्यक्ति बड़ी बड़ी बातें मारता है, डींगें मारता है, उसको बोलते हैं दोस्तों बोस्टिंग, ठीक है। बोस्ट होता है फेंकना, डींगें मारना। To talk something more, to talk more about self, ये भी हो सकता है, तो उसे डींगें मारना उसे बोलते हैं बोस्टिंग, ठीक है। किशमिश को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, किशमिश को बोलते हैं रेजिन। क्या बोलते हैं, रेजिन। रेजिन होता है किशमिश, सूखे अंगूर, रेजिन, ठीक है, ड्राइड ग्रेप उसे बोलेंगे रेजिन। गद्दार को क्या बोलेंगे दोस्तों, गद्दार, गद्दार को बोलेंगे ट्रेटर, और देशभक्त को बोलते हैं पैट्रियोट। तो गद्दार को बोलते हैं ट्रेटर, और ट्रीसोनिस्ट भी बोल सकते हैं गद्दार। The someone who the betrayed by committing treason, ठीक है, कोई व्यक्ति जो होता है वो गद्दारी कर दे, बेवफाई कर देता है, गद्दारी करके उसको बोलते हैं, मतलब देशद्रोह करके जो गद्दारी कर देता है उसको बोलते हैं गद्दार, ठीक है। He is traitor because he leaked out secret information. इसे इसलिए गद्दार कह रहे हैं क्योंकि उसने लीक आउट सीक्रेट इन्फॉर्मेशन, उसने सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को लीक आउट कर दिया। पायल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों, पायल को एक्चुअली इसमें जो पायल की झनकार है, जिंगलिंग, पायल को बोलते हैं एंकलेट। क्या बोलते हैं, एंकलेट, ठीक है, पायल को बोलते हैं एंकलेट। तो इसको जो पायल की झनकार लिखा है यहाँ पे, पायल की झनकार को बोलेंगे जिंगलिंग, पायल की झनकार, झनझन। Having a series of a high pitch rising sound like many small bells, तो ऐसी हाई पिच की आवाज़ आती जैसे छोटी छोटी घंटियां बज रही हों, उसे पायल की झनकार बोलते हैं। The jingling of your anklet is an is in every beat of my heart. The jingling of your anklet is in every beat of my heart. तो जो ये कह रहा है कि पायल की झनकार, आपकी पायल की झनकार मेरी झनकार मेरी हर धड़कन में है, ऐसा लोग बोलते हैं, ठीक है।
अंतिम संस्कार को क्या बोलते हैं? बहुत ही ज़रूरी वर्ड है, सबको पता होना चाहिए इंग्लिश में, तो इसे बोलते हैं फनरल। क्या बोलेंगे? फनरल। अंतिम संस्कार को बोलेंगे फनरल। अंतिम संस्कार, a ceremony, a ceremony at which a dead person is buried और क्रीमेटेड। ये क्रीमेटेड भी बोल सकते हैं। क्रीमेटेड मतलब उसे दाह संस्कार करना, तो उसे हम अंतिम संस्कार बोलते हैं, ठीक है। दाह संस्कार क्रीमेटेड होता है। तो a ceremony at which a dead person is buried और क्रीमेटेड, तो क्या बोलेंगे उसे? फनरल। जैसे कि the hundreds of people attend his funeral, hundred of people attend, उसके अंतिम संस्कार में हजार मतलब हंड्रेड्स ऑफ पीपल, सैकड़ों लोग गए। उसने सुई चुभा ली। अभी हमने चुभाने का पहले पढ़ा था, कान छेदने को, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसका उल्टा है, लेकिन यहाँ पे वो ही कर सकते हो आप, इसका मतलब दूसरा वर्ड है, लेकिन वो यहाँ पे पियर्स्ड भी कर सकते हो आप। प्रिक, प्रिक भी चुभाना होता है और पियर्स्ड भी, पियर्स्ड होता है छेदना, पियर्स्ड प्रिक भी होता है, प्रिक चुभाना होता है। एक्चुअली छेदना मतलब होता है आर पार कर देना, ठीक है। छेदना मतलब जो होता है ना कान छेदना, तो होता है पियर्स्ड, और अपन जो प्रिक करते हैं मतलब चुभाना, लेकिन आर पार ना करना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, a sharp pointed implement usually steel, उसने सुई चुभा ली तो क्या बोलेंगे, ही स्टक द नीडल। तो यहाँ पे स्टक बोल दिया, मतलब उसने इनटू हिज थंब स्टक, लेकिन इसे प्रिक भी बोल सकते हैं आप, चुभाने को prick. He pricked the needle into his thumb, इसे प्रिक्ड भी बोल सकते हैं, प्रिक भी चुभाना होता है। मैं उसका इंतज़ार करती रही। कीप ऑन होता है कोई भी काम जारी रखना, कंटिन्यू रखना, ठीक है, रिटेन, ठीक है। I kept on waiting for him, I kept on waiting for him, ये कोई मेट्रो स्टेशन पे खड़ी है, I kept on waiting for him. टीका लगाने को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? टीका लगाना होता है वैक्सीनेटर। टीका लगाना वैक्सीनेशन होता है, टीके लगाने की प्रोसेस। इनोक्यूलेटर भी होता है वैक्सीनेशन। तो यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, a medical practitioner who inoculate the people against disease. Vaccinator requires for flood his areas, ठीक है, flooded his hit areas. Vaccinator required for flooded hit areas, जहाँ पे मतलब बाढ़ वगैरह आई है वहाँ पे उसको जाने की आवश्यकता है, मतलब रिक्वायरमेंट है वैक्सीनेटर की, टीके लगाने वाले की, वैक्सीनेटर। गीदड़ को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? गीदड़ को बोलते हैं जैकॉल, गीदड़ को बोलते हैं जैकॉल। कैनिस और एरियस भी वो होता है, और जैकॉल सबसे कॉमन वर्ड है, ये याद रखिए आप, ठीक है। बाकी जो वर्ड हैं वो विदेशों में बोले जाते हैं या फिर कहीं डिस्कवरी में यूज़ किए जाते हैं। One day life of a lion is a better than the hundred years of a jackal. Tipu Sultan, Tipu Sultan ने कहा है कि one day life is a lion is a better than hundred years of jackal. उसने कहा है कि सौ सालों तक, अब इसमें तो हंड्रेड ईयर्स, सौ सालों तक गीदड़ बनकर जीने से अच्छा एक दिन शेर की तरह जियो। One day life of a lion is a better than hundred years of a jackal.
जान सबको प्यारी है। Life is dear to everyone. Dear मतलब होता है प्यारी। Life is dear to everyone. The experience of believing being alive, the course of a human event and activities. तो ये कह रहे हैं कि life is dear to everyone, मतलब लाइफ सबको प्यारी है। अंडे की सफ़ेदी को क्या कहेंगे? वाइट। सब सफ़ेदी तो वाइट होता है अंडे की, ठीक है, तो उसे एल्ब्यूमिन प्रोटीन बोलते हैं, एल्ब्यूमिन या ओवलब्यूमिन भी बोल सकते हैं, वाइट अंडे की सफ़ेदी को बोलते हैं। जैसे she spreaded the white from the yolk of several eggs, ठीक है, इसे ये बोल रहे हैं the spreaded the yolk of several eggs, white whites from the she spreaded the white from the yolk of several eggs, तो उसे वाइट ही बोलते हैं, अंडे की सफ़ेदी को वाइट, ठीक है। आगे देखते हैं, गाड़ी उलट गई तो क्या बोलेंगे? फ्लिप ओवर। क्या बोलेंगे? फ्लिप ओवर, पलट जाना। ये घटनाएँ नॉर्मली होती रहती हैं, आपने कई बार देखा होगा अखबार में रोज़ कहीं ना कहीं कोई ना कोई गाड़ी पलटती है, तो आपको पता होना चाहिए कि उसको पलटने को बोलते क्या है। फ्लिप ओवर, तो क्या बोलेंगे? फ्लिप ओवर या टर्न ओवर भी बोल सकते हैं, लेकिन फ्लिप ओवर ज़्यादा अच्छा है। पलट जाना, उलट जाना, पट पलटना, उलटना, टर्न अपसाइड डाउन और throw so as to reverse, तो क्या बोलेंगे? द कार फ्लिप्ड ओवर. कहीं भी कार पलटे आपको एक ही शब्द बोलना है, कार फ्लिप्ड ओवर। किसी भी तरीके से पलटे, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, द कार फ्लिप्ड ओवर. ऊँटनी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? ऊँट को तो कैमल बोलते हैं, तो ऊँटनी को सी कैमल, कोई दिक्कत नहीं, सी कैमल, ये फीमेल कैमल, ठीक है ना, ये फीमेल कैमल को बोलेंगे she camel. Milk boost immune system, जो ऊँटनी का दूध है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग इम्यून सिस्टम, और ये बहुत महंगा मिलता है और बड़ी मुश्किल से मिलता है। निराश ना हो, डेस्पेयर, क्या बोलते हैं? डेस्पेयर। अच्छा, निराश होने के लिए आपने कितने सारे वर्ड बनाए रखे हैं। दुखी ना हो को सैड, ये निराश से संबंधित है। डिप्रेस होना, ये भी निराश से संबंधित है। फ्रस्ट्रेट होना, वो कुंठित होना होता है, लेकिन वास्तव में जो निराश होना वो है डेस्पेयर। तो क्या बोलेंगे? निराश हो जाना, तो क्या बोलेंगे? Lose heart, give up hope, lose courage. मतलब ये है कि ये भी होता है कि लूज हार्ट, हृदय खो देना, गिव अप होप, उम्मीद खो देना, लूज करेज, अपना साहस खो देना, इन सब चीज़ों को बोलेंगे निराश होना। Don't despair, I am with you, आप डिस्पेयर ना हो, मैं आपके साथ हूँ। <clears throat> गमले को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? फ्लावर पॉट। ये सब जानते हैं, बताने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी कुछ ऐसे, जैसे नीचे की लाइन में कहते a container, a container in which the plants are cultivated, तो वो है जहाँ जिसमें प्लांट की खेती की जाती है, कल्टीवेटेड। तो ये, ये भी तो सीखते हैं हम। She planted rose bush in flower pot, ठीक है। अगला, दूध फट गया। अब ये रोज़ की घटना है, मतलब रोज़ दूध नहीं फटना, पर ये डेली रूटीन में यूज़ होने वाले वाक्य हैं। सॉर तो क्या बोलेंगे? गो शोर और स्पॉइल, खराब हो जाना और खट्टा हो जाना। द मिल्क टर्न शॉर, कितना अच्छा वर्ड है। घर में आपको ज़रूरत पड़ेगी मिल्क टर्न शॉर, जब आप अपने बच्चों को पढ़ाओगे तो पूछेंगे दूध फट गया, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? मिल्क टर्न शॉर।
बहलाने को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? बहलाने को तो सीधी सी बात है, बहलाने को तो एंटरटेन होता है, एंटरटेन करना किसी को, एंटरटेन हिम, ठीक है। और बहलाने फुसलाने को बोलते हैं बो, एक वर्ड और है बो, बहलाना फुसलाना, ठीक है, ये भी होता है। और बस एंटरटेन काफ़ी है। टोफ किस व्यक्ति को कहते हैं? टोफ, टोफ धनी व्यक्ति को कहते हैं, ठीक है। Informal term for the upper class of और wealthy person. How come a toff like you understand what is it like to be unemployed and poor. मतलब यह है कि किस प्रकार से समझो कि what is like to be the unemployed and poor, ठीक है। How come a toff like you, मतलब जो है कि जो व्यक्ति धनी होता है उसको हम लोग टॉफ बोलते हैं। How come a toff like you understand what is it like to be unemployed and poor, मतलब ये है कि किस प्रकार से जो है कि अनएम्प्लॉयड जो व्यक्ति है उनको जो है टॉफ लोग पसंद नहीं करते, धनी। चिमटाने को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? चिमटाना। चिमटाना मतलब होता है कि चिमटाना मतलब किसी से चिपकना, चिम, ये जो है चिमटाना किसी को नहीं, गोदी में चिपका लेना कुल मिला के, तो उसे बोलते हैं कडल, चिमटाना या चिमट जाना, चिपका लेना। Move और arrange oneself in a comfortable and cosy position, comfortable and cosy position, be cuddled against each other to keep warm, ठीक है। हम एक दूसरे को चिपका लेते हैं किस लिए? गर्मी रखने के लिए। जैसे ठंड ठंड के दिन में सलाह दी जाती है कि पास पास चिपक के सो, जो, जो लोग रहते हैं आर्मी आर्मी मैन वाले, वो लोग ऐसे सोना पड़ता है। The children snuggled into their sleeping bags, ठीक है, तो स्नगल्ड अप होता है, ये भी बोल सकते हो आप स्नगल, ठीक है, स्नगल्ड भी हो सकता है चिमटाने को, और कडल तो बोलते हैं। तो बच्चे जो है अपने स्लीपिंग बैग को स्नगल करके सो जाते हैं, स्नगल अप। बम्पकिन गर्ल किस लड़की को कहते हैं? Bumpkin girl, bumpkin girl, bumpkin girl कहते हैं गंवारू बेढंग लड़की को बम्पकिन, ठीक है। A person who is not very intelligent और इंटरेस्टेड इन कल्चर, जो व्यक्ति, ठीक है, कल्चर में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं होता, मतलब जो संस्कृति में ज़्यादा नहीं समझता। अ बम्पकिन गर्ल, संस्कृति मतलब जो चल रहा है ना वो संस्कृति है, जो अभी वर्तमान में चल रहा है, जो सब लोग जैसा कर रहे हैं वो संस्कृति, और जो एक अपोजिट कर रहा है वो संस्कृति का अपोजिट है। मतलब जो ज़्यादातर लोग जिस बात में विश्वास करते हैं, मानते हैं, वो संस्कृति हो जाते हैं। He brings his bumpkin wife to Mumbai. जोखिम को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? रिस्क। आप जानते हैं जोखिम को रिस्क बोलते हैं, इंडेंजमेंट, इंडेंजरमेंट भी बोलते हैं, हैजार्ड भी बोलते हैं, और जियोपार्डी और पैरल भी बोलते हैं। लेकिन इतने शब्दों पे मत जाइए, रिस्क ज़्यादा ठीक है, इजी भी है, आप करते रहते हैं। A source of danger, a possibility of incurring loss और मिसफॉर्चून, मतलब एक संभावना है कि दुर्भाग्यवश आपको कोई नुकसान हो जाए। Drinking alcohol is a healthy hazard, ठीक है, ये भी एक रिस्क है कि हेल्दी हैजार्ड मतलब स्वस्थ को नुकसान करता है। कॉकी, कॉकी किस व्यक्ति को कहते हैं दोस्तों? कॉकी घमंडी व्यक्ति को कहते हैं, ठीक है ना। जैसे कि ओवरली सेल्फ कॉन्फिडेंट और the self assertive, he seems to be very cocky, वह बड़ा घमंडी लगता है, बड़ा घमंडी दिखता है। A very cocky young man, बहुत घमंडी व्यक्ति। नाशपाती को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? नाशपाती को बोलते हैं स्वीट जूसी और gritty, sweet juicy gritty the textured fruit available in many varieties. ये जो स्वीटी जो फ्रूट है, जो फल है, वो कई प्रकार की वैरायटी में, नस्लों में उपलब्ध होता है, इसे नाशपाती कहते हैं, ठीक है। पियर्स आर ऑफन, तो इसे क्या बोलते हैं? पियर, ठीक है। Pears are often recommended as a safe fruit to introduce to infants. मतलब यह है कि इन्फेंट्स मतलब छोटे बच्चों को जो है बहुत पसंद होता है ये फ्रूट, ठीक है। जैसे persons are the often recommended as a safe fruit, मतलब छोटे बच्चों के लिए ये सेफ फ्रूट है, दे सकते हैं उनको। आज इतने चुप क्यों हो? चुप को बोलेंगे क्वाइट, तो क्या बोलेंगे? Why are you so quiet today. चुप रहना, खामोश, why are you quiet और quieter, why are you so quiet today. टोंटी को क्या बोलते हैं दोस्तों? टोंटी को बोलते हैं फसेट भी बोलते हैं टोंटी को, ठीक है, फसेट, या इसको हम टैप भी बोल देते हैं। एक्चुअली टैप जो रहता है ना, ऊपर वाला जो जहाँ से घुमा के बंद करते हैं ना, उसको बोलते हैं टैप। अपन बोलते हैं टर्न ऑफ द टैप, टोंटी बंद कर दो, और टर्न ऑन द टैप, टोंटी को चालू कर दो। तो यहाँ पे आप फसेट भी बोल सकते हो। A regular a regular for the controlling the flow of a liquid from a reservoir, जो रिजर्वायर से कंटिन्यू पानी गिरता है उसको बंद करने को हम लोग फासेट बोलेंगे। You can fix a leaky faucet yourself. थोड़ा समय लगेगा। अब समय तो नॉर्मली नाउन होता है, मतलब टाइम होता है, समय तो टाइम, टाइम एक नाउन है, तो क्या बोलेंगे? It will take some time. इसमें ज़्यादा समझने की कोई आवश्यकता नहीं है। A period of a term considered as a resource under your control and sufficient to accomplish something, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सेंटेंस भी पढ़िएगा, इससे आपकी इंग्लिश और अच्छी होगी। सक्की पति को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? सक्की पति, सक्की को बोलेंगे स्केप्टिक। क्या बोलेंगे? स्केप्टिक। अगर किसी का पति सक्की है तो उसको स्केप्टिक बोलेंगे, ठीक है। तो क्या बोलेंगे? डाउट, डाउटर भी बोल सकते हो, स्केप्टिक भी बोल सकते हैं। डाउटर अपन बोलते हैं जो डाउट करता है ना व्यक्ति, doubter, someone who the habitually the doubts accepted beliefs, मतलब बिलीफ के अतिरिक्त जो है वो व्यक्ति डाउट करने लगता है, तो क्या बोलेंगे? स्केप्टिक हस्बैंड। वाइफ भी हो सकता है स्केप्टिक वाइफ, नहीं तो पूछो सर हस्बैंड का तो बता दिया, वाइफ का भी तो बताओ। वाइफ ज़्यादा रहती है शक्की, तो क्या बोलेंगे? Sceptic wife.
किराने वाले को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ग्रॉसर। क्या बोलेंगे? किराने वाले को बोलते हैं ग्रॉसर, पंसारी वाला जो होता है। A retail merchant who sells the food stuff and some the household supply supplies. जो व्यक्ति होता है फूड स्टफ सप्लाई करता है, रिटेल, जो रिटेल मर्चेंट होता है, हु सेल्स फूड स्टफ, जो खाने का सामान होता है फूड स्टफ वो बेचता है, उसको क्या बोलेंगे? ग्रॉसर, ग्रॉसर शॉप, इस प्रकार की दुकान। आप देख के भी समझ रहे हो। बेतुके को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? बेतुका, बेढंगा, उसे बोलते हैं एब्जर्ड। अपन बोलते हैं ना हाउ एब्जर्ड, जब आपके सामने कुछ गड़बड़ सा दिखता है तो आप क्या बोलते हो? हाउ एब्जर्ड, कितना बेतुका है, ठीक है। तो क्या बोलेंगे? Inconsistent with the reason और द लॉजिक और कमांड सेंस। तो क्या बोलेंगे? He is an absurd teacher, his the statement was totally absurd. नाक को के अलावा और क्या कहते हैं? स्नाउट भी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? Snout. Informal terms for the nose, snout. जैसे कि होल्ड योर स्नाउट। हम लोग क्या करते हैं कि इनफॉर्मल टर्म्स में बोल देते हैं, जैसे कि अपने यहाँ भी नाक को कुछ कुछ और बोल देते हैं, मैं तेरी नाक तोड़ दूंगा, लेकिन और भी कुछ कुछ बोल देते हैं, मुंह तोड़ दूंगा, मुंह को ना जाने क्या क्या बोल देते हैं। इसे इस प्रकार ये इनफॉर्मल टर्म्स है। खाने में क्या है तो फूड, खाने में क्या है तो खाने को तो फूड बोलते हैं, तो व्हाट्स फॉर फूड, तो क्या बोलेंगे? What's for food, what's for food, खाने में क्या है, ठीक है। Any solid substance as oppose to liquid that is use as a source of nourishment, मतलब ऐसा खाने, मतलब वो चीज़ जो नॉरिशमेंट मतलब अपने शरीर के पालन पोषण के लिए ज़रूरी है नॉरिशमेंट, तो वो पूछ रहा है खाने में क्या है। अधर्मी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? इम्पियस बोलते हैं, ठीक है, इम्पियस, ठीक है। पीएस होता है पुण्यात्मा, धर्मी, धर्मी होता है पीएस, और इम्पियस होता है अधर्मी, जिसे कोई मतलब नहीं है। लैकिंग पाइटी और reverence for a god, lacking piety मतलब लैकिंग मतलब कमी होना, पाइटी और रेवरेंस मतलब जिसमें रेवरेंस आस्था होता है, पाइटी पवित्रता, जिसमें पवित्रता और आस्था की कमी होती है भगवान के लिए, श्रद्धा का अभाव होता है, रेवरेंस होता है श्रद्धा, उसको क्या बोलेंगे? अधर्मी। कितने अच्छे वर्ड है ये, आपको आना चाहिए। प्यास बुझाने को क्या बोलेंगे दोस्तों? क्वेंच। क्या बोलेंगे? क्वेंच, चलिए ठीक है, S U H S लैकी, तो प्यास बुझाने को बोलेंगे, सेटिस्फाई थ्रस्ट को बोलेंगे क्वेंच। तो इसमें लिखा है he is quenching his thirst, वह अपनी प्यास बुझा रहा है। The cold water quench his thirst, मतलब ठंडे पानी ने उसकी प्यास बुझा दी। नंगे सिर को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? वेयर हेडेड। नंगे सिर को बेयर हेडेड। जैसे कि जो महिलाएं अपने सिर के ऊपर पल्लू डालती हैं, अगर वो पल्लू नहीं डालेंगी तो आप उनको बोलेंगे बेयर हेडेड। अगर जो कैप नहीं लगाएगा सोल्जर तो उसको बोलेंगे आप बेयर हेडेड। अगर आप अगर धूप में जाते हैं और कुछ अपने सर को नहीं ढकते हैं धूप से बचाने के लिए, तो हम बोल सकते हैं कि आप बेयर हेडेड हो, आप नंगे सिर घूम रहे हो, ठीक है। हैविंग द हेड अनकवर्ड, ठीक है। She doesn't go out bare headed, मतलब she doesn't go out, basically in summer days we don't go out bare headed, हमें नहीं जाना चाहिए।
कातिल महिला को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? मर्डरेस। क्या बोलते हैं? मर्डरेस। आदमी को तो क्या बोलेंगे? मर्डरर। और महिला को क्या बोलेंगे? मर्डरेस। समझ गए? ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। Murderess, a women murderer. A murderess confessed his crime. एक मर्डरेस ने अपना क्राइम कन्फेस कर लिया, मतलब उसने मान लिया कि हाँ वो अपराधी है, उसने मर्डर किया है। सपेरे को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? स्नैक चार्मर। स्नैक चार्मर। वैसे इन पे प्रतिबंध लगा दिया शासन ने बहुत पहले कि सांप इस प्रकार से नहीं पकड़ सकते, फिर भी ये लोग गाँवों में घूमते रहते हैं पैसे कमाने के लिए। Snake charmer, a performer who use movement and music to control snake. ठीक है, मतलब वो ऐसा काम करता है, मूवमेंट करता है कि वो सांप को जो है, who uses movement and music to control snake, इसे म्यूजिक से सांप को कंट्रोल करता है। The snake charmer uses blow horn to excite the cobra which opens its hood in its defence. और क्या करता है, जो सांप उठाता है ना फन, वो अपने डिफेंस में उठाता है, अपनी सुरक्षा के लिए अपना फन उठाता है, हुड। यह तो कोई हीरो लगता है, तो क्या बोलेंगे? लगने को सीम। क्या बोलेंगे? He seems to be a hero. He seems to be a hero. Give a certain impression और have a certain outward aspect. Thank you very much दोस्तों, आज हमारा ये बारहवां वीडियो हो गया है। बहुत ही जल्दी मैं सात वीडियो और कंप्लीट करके अपलोड कर देता हूँ, जैसा मैंने कमिटमेंट किया था ट्वेंटी वीडियोस का। और जब मैं एक बार कमिटमेंट कर लेता हूँ तो फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। ये सल्लू भाई की फ़ोटो भी लगी है सामने, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, आपका दिन शुभ हो।